हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका SSC CGL 2023 के प्री टारगेट के वीडियो में, जहां हम आपको बताएंगे कि हर एक वीक में कैसे आपको तैयारी करनी है। तो चलिए आपको बताते हैं कि पहला वीक है और पहले वीक में आपको कितने टारगेट को अचीव करना है। तो सबसे पहले मैथ की बात करें तो आपको परसेंटेज कंप्लीट करना है और परसेंटेज आपको तीन दिन के अंदर में कंप्लीट करना है। अगर आप बेसिक से तैयारी करना चाहते हैं तो इसमें आपको ज़्यादा भी वक्त लग सकता है, लेकिन कोशिश करेंगे कि तीन दिन में परसेंटेज को ख़त्म करें। उसके अलावा करना क्या है कि आपको प्रॉफिट एंड लॉस उठाना है। प्रॉफिट लॉस को भी तीन दिन में आप ख़त्म कर देंगे और ज़्यादा से ज़्यादा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाने का कोशिश करेंगे। अगर बुक की बात करें तो पिनेकल, किरण या किसी भी बुक से आप कर सकते हैं। अगर उसके बाद हम बता दें आपको कि कैलकुलेशन की प्रैक्टिस कम से कम आपको पंद्रह मिनट तक टाइम देना है कैलकुलेशन स्पीड बढ़ाने के लिए। अगर बात करें कैलकुलेशन की तो आप मैथ्स वर्कआउट एक एप्लीकेशन है वो डाउनलोड करके कर सकते हैं, जिससे आपका कैलकुलेशन फास्ट हो जाएगा। अब आता है इंग्लिश, तो इंग्लिश में आपको करना क्या है कि नाउन का सभी क्लास आपको पाँच दिन के अंदर ख़त्म कर लेना है और ज़्यादा से ज़्यादा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है किसी भी प्रीवियस ईयर बुक से। उसके बाद आता है वोकैब। वोकैब में करना क्या है कि इस वीक में आपको कम से कम डेली बीस बीस one words, idiom phrases, synonyms और एंटोनिम्स याद करने हैं, जिससे आपको सप्ताह में सौ वर्ड आसानी से याद हो जाएंगे और इसको बार बार रिवाइज करना है। उसके अलावा बता दें आपको कि बुक में किरण, पिनाकल या एम बी पब्लिकेशन किसी भी बुक से आप कर सकते हैं। कंप्रिहेंशन सेक्शन की बात करें तो आपको इस वीक में 25 क्वेश्चन पी क्यू आर एस के, 25 क्वेश्चन रीडिंग कंप्रिहेंशन, पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन क्लोज टेस्ट के किसी भी प्रीवियस ईयर बुक से लगा सकते हैं। अब आता है रीजनिंग, तो रीजनिंग में करना क्या है कि 25 क्वेश्चन के सेक्शनल टेस्ट आपको पाँच सेट लगाने हैं। इस वीक में आपको कम से कम पाँच सेट लगाएंगे और जो भी गलत होगा उसको मार करके रखेंगे और उस टॉपिक को बार बार रिवाइज करेंगे, जिससे आपको अच्छा मार्क्स आ जाएगा। अब जीके आता है, जीके में आपको करना कुछ नहीं है, बस मॉडर्न हिस्ट्री का क्लास सभी क्लास को देख लेना है और उसका नोट्स बनाना है और ये आपको कम से कम छः दिनों में मॉडर्न हिस्ट्री ख़त्म करना है और बार बार रिवाइज करने का कोशिश करना है, जिससे आपको याद हो जाए। इसके साथ में आपको इस वीक में जनवरी, फरवरी और मार्च 2022 का करेंट अफेयर बार बार पढ़ना है और रिवाइज करना है, क्योंकि करेंट अफेयर आपको पढ़ने से ही याद होगा, रटने से नहीं होगा। इसके अलावा आपको करेंट अफेयर और मॉडर्न हिस्ट्री की एक क्विज लगातार सॉल्व करने हैं, लगातार आपको लगाते रहना है। अगर बात करें मॉडर्न हिस्ट्री खत्म करने के बाद प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपको लगाना है। और बुक की बात करें तो किरण, पिनैकल या ब्लैक बुक्स बुक या किसी भी प्रीवियस ईयर पीडीएफ से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसके साथ आपको बता दें कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्विज लगाने हैं मॉडर्न हिस्ट्री और करेंट अफेयर पे। अगर क्विज की बात करें तो टेक्स्ट बुक है, बायजूस है, ओलिव लाइव है, बहुत सारा ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आपको फ्री में क्विज डाल दिया जाता है। साथ में हमारे इस टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेंगे जहाँ पे हम आपको डेली बेसिस पे पीडीएफ स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करते रख होते हैं। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, तो वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर करें।